मैं हूं अनुपमा और मैंने हाल ही में अपने चैनल पर एक अपनी कोटेशन डाली कि अगर तुझे कुछ खलेगा नहीं तो तू कुछ बनेगा नहीं। तो ये कोटेशन मैंने यूं ही नहीं डाल दी, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। मैं हमेशा से एक बहुत पढ़ने में तेज़ लड़की नहीं थी या मैं बहुत बेस्ट स्कूलों में शुरू से नहीं पढ़ी थी। और ऐसा क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ, ऐसे कौन से वो कड़वे शब्द थे जिन्होंने मुझे वो एक दिमाग में कीड़ा दिया और एक दिल में जो आग दी, जिसके कारण मैंने यूपीएससी Civil सर्विसेज क्रैक किया। तो आज के वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ कि मेरी वो कहानी क्या है। तो वीडियो को देखिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। सच कहूँ तो अगर वो कड़वे शब्द नहीं सुनती ना, तो दिल में जो एक आग लगी और एक जो दिमाग में जुनून पैदा हुआ वो नहीं हो सकता था, हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता था। तो बात बड़ी सादी सी है, लेकिन यहाँ दिल पे जो उसने असर किया वो इतना ज़्यादा था कि महीनों तक वो चीज़ मेरे दिमाग में गूंजती रही। हुआ क्या था कि हम किसी की बर्थडे पार्टी में गए थे और तब मैं सातवीं या आठवीं क्लास में थी, तेरह साल या ऐसे कुछ। और तब तक हमने कुछ खास सोचा नहीं था कि हमें क्या बनना है। हम थोड़े मस्त टाइप के बच्चे थे, फेल भी होते थे तो उस दिन बुरा लगा, रो लिए, ख़त्म बात। लेकिन उस दिन क्या हुआ, हम बर्थडे पार्टी में गए और वहाँ पे जो भी जितने भी बच्चे थे आ, मतलब सारे ज़्यादातर इंग्लिश मीडियम में पढ़ते थे। अब तक हम भी इंग्लिश मीडियम में पहुँच गए थे, लेकिन अभी हमें इंग्लिश का ज्ञान उतना हुआ नहीं था, बोलने का खास करके। तो हम वहाँ गए और एक ऐसे ग्रुप में बच्चे खड़े थे और हम भी उसी ग्रुप का पार्ट बन गए और बातें होने लगी। तो वो लोग ज़्यादातर इंग्लिश में बात कर रहे थे और उसमें से एक लड़की ने मेरी तरफ देखा, शायद वो नाइन्थ या टेंथ में थी, और उसने मुझसे पूछा, so what career do you want when you grow up? And सच बोलूँ तो मुझे करियर का मतलब तब पता नहीं था। करियर का मतलब प्रोफेशन भी होता है या आप आगे जाके क्या बनना चाहते हैं ये भी होता है, ये नहीं पता था। आप हंसेंगे लेकिन मुझे करियर से सिर्फ साइकिल के करियर के बारे में पता था। उसके बाद खैर इधर उधर हो गए, पार्टी एंजॉय करने लगे। और फिर मैंने एक और चीज़ सुनी जो कि जिसको कह सकते हैं कि जिसने मेरे दिमाग में ऐसा असर किया कि मैं बता नहीं सकती कि उस दिन मुझे कैसा लगा था। हुआ क्या कि जब ये बच्चे एक तरफ हो गए और अपना मतलब वो मुझे थोड़ा सा अवॉइड कर रहे थे, ये मुझे समझ में आ गया। और बात भी ठीक थी क्योंकि मैं उनके बराबरी से बात भी नहीं कर पा रही थी और मुझे समझ में भी नहीं आ रहा था कि बातें क्या हो रही हैं। और उनमें से किसी एक की मम्मी ने आवाज़ दी उनमें से किसी एक को कि इधर आओ, कम here, come here. और हिंदी में ही बोला कि ऐसे बच्चों के साथ क्यों मतलब रख रहे हो जो कुछ नहीं करना चाहते, कुछ नहीं बनना चाहते? उनको तो अपनी ज़िंदगी बर्बाद करनी है, तुम्हें तो बनानी है ना। अरे जब ये जिसको कहते हैं ना कि ये शब्द जहन में उतरे और तब पहली बार ये रियलाइज़ हुआ कि लोग हमारी तरफ या मेरी तरफ ऐसे देखते हैं कि ये वो बच्चे हैं जो कुछ नहीं करना चाहते, इनकी संगत मत रखो क्योंकि इनकी संगत में तो तुम भी कुछ नहीं करोगे। और जबकि ये बात सच थी कि हमने सोचा ही नहीं था हमें आगे करना क्या है। हम हिंदी मीडियम होने से ही जूझ रहे थे, हम इंग्लिश नहीं आती थी, हम इससे जूझ रहे थे, क्या बनना तक तो पहुंचा ही नहीं थे। और बस फिर घर आए तो ये जैसे एक रीप्ले होता रहा दिमाग में कि उन बच्चों से संगत मत रखो, उन्हें तो कुछ नहीं करना, उन्हें तो अपनी ज़िंदगी बर्बाद करनी है और तुम्हें तो कुछ बनना है, तो उनके साथ क्यों घूम रहे हो, उनके साथ क्यों बातें कर रहे हो, मतलब एक तरीके से आउटकास्ट हो गए हम। और ये चीज़ जो घूमनी शुरू हुई, घूमनी शुरू हुई, उस दिन से मेरे को अच्छे से याद है कि उस दिन से हर चीज़ में तलाशना शुरू किया कि क्या करें कि जवाब दे दें उन लोगों को, क्या करें क्या करें। और बहुत समय लगा। अगर आप मेरी पूरी स्टोरी सुनेंगे जो कि है एक वीडियो जोश टॉक्स पे, तो आपको समझ में आएगा कि क्या-क्या चीज़ें और हुई जिससे कि हमें डायरेक्शन मिला। लेकिन वो जो आग जली थी ना, वो उस दिन जली थी जब ये सुना कि इन बच्चों से संगत मत रखो, ये तो किसी काम के नहीं है। वो जो बात थी ना, उसमें बस एक दिमाग में एक कीड़ा पैदा किया कि हम वो बच्चे नहीं हैं कि जिनके संगत आप खुद आएंगे मेरे पास संगत रखने। ये मेरे दिमाग में घूमता था, कैसे होगा पता नहीं था तब, लेकिन बस ये जुनून था कि चाहे कुछ और हो या ना हो, ये जो सारे लोग आज कहते हैं ना कि इनकी संगत मत रखो, वो आएंगे मुझसे पूछने कि कैसे किया, कैसे पहुँचे तुम वहाँ तक। और आज वो दिन आ गया। कितने ही पेरेंट्स के कमेंट्स आते हैं, फ़ोन कॉल्स आते हैं, ईमेल्स आते हैं, हमारे बच्चे को बताइए आपने कैसे किया, कैसे किया। ये जो कीड़ा घुसा था ना तेरह साल की उम्र में कि दिखा दूंगी कि कैसे करते हैं, तो वो किया और उसके चलते ही ज़िंदगी में जो सफलताएं मिली वो मिली। तो कड़वे शब्द जो होते हैं ना, जब तक कुछ खलेगा नहीं ना, तब तक कुछ बनने की वो आग नहीं जलेगी, और जब तक वो जुनून नहीं चढ़ेगा तब तक आप कुछ कर नहीं पाओगे। तो ये जो शब्द हैं मुझे आज भी क्यों याद हैं, क्योंकि इन्होंने मुझे कुछ बना दिया। अगर ये शब्द नहीं होते ना तो मैं कुछ नहीं होती, मैं मस्त जी रही होती जैसे चल रही थी चल रही थी। तो कोशिश करो वो वाकया याद करो कि जब आपको खला था, और उसको छोड़ो मत, उसको पकड़ के रखो, उस गुस्से को, उस जुनून को, उस उस जो आपको उस समय तैश आता है ना, उसको खींच के रखो और डाल दो अपनी तैयारी में, डाल दो अपने लाइफ में, डाल दो अपने डायरेक्शन में कि ये है, इन लोगों को दिखाना है कि कैसे करते हैं। आप आके पूछोगे कि हाँ हम तेरी संगत कर लें क्या, और हम कहेंगे देखते हैं। तो ये होती है, जब तक कुछ खलेगा नहीं तू कुछ बनेगा नहीं।